हालो दोस्तों आज की टॉपिक्स वीडियो की किसी भी फुली अटोमेटिक फ्रेंट लोडिंग वाशिंग मशीन में जो प्री वास फैसिलिटी दी जाती है वो क्यों दी जाती है उसे कब और कैसे यूज करें फ्रेंट लोडिंग वाशिंग मशीन में अगर कपड़े कलर्ड होते हैं कलर किये हुए कपड़े चाहे वो प्योर कॉटन के हो या कि सिंथेटिक धागों से बने हुए टेरी कॉट कपड़े हो पॉलिस्टर कपड़े हो ऐसे कपड़ों को लोग वाम वास करते या कि नॉर्मल टेंबरेचिर वास का मतलब है, 26 से लेकर के 32 degree Celsius तक ये normal टेंबरेचिर वास हो गया और warm वास का मतलब है 40, 45 या 50 degree Celsius, अगर इतने टेंबरेचिर पर कपड़े वास किये जाते हैं तो इसका मतलब है कि و lies वाust हो रहा है, और warm वास भी इसलिए किये जाते है कि टेरी कॉट या की पॉलिस्टर कपड़ों में सिकुडन ना आ जाए उनमें स्रिंकनस ना आ जाए और या की उन कपड़ों के कलर छूटे ना तो फ्रेंट लोडिंग वाशिंग मशीन में कलर कपड़ों को भी धुलने के लिए लोग प्रिवास करते है वो इसल कि ऐसे कपड़े अगर बहुत जादा पहने गए है और उनमें स्टेन आ गया है दाग लग गये है गैरेज में भी काम करने वाली लोग होते हैं उनके कपड़े काफी ग्रीसी होते हैं ओईली होते हैं इंडस्ट्रियल स्टेट में काम करने वाली लोग या कि जिनको जादा Friend Loading Washing Machine में एक ऐसी facility प्रोवाइड की जाती है जिसको pre-wash कहते हैं. किसी भी front loading washing machine में आप देखेंगे कि उनमें कुछ separate buttons भी दिये गए होते हैं. जो pre-wash selection के लिए होते हैं या कि pre-wash selection के लिए कुछ separate program भी बनाए गए होते हैं. और वहीं अगर आपके कपड़े white color के होते हैं और वे pure cotton होते हैं. Pure white cotton कपड़ों को wash करने के लिए ज़्यादा temperature का पानी चाहिए. Approximate 90 degree, 90 degree best समझे जाते हैं. कुछ washing machine में 90 या 95 degree इतने ही maximum temperature की setting होती है. अगर white cotton कपड़ों को 90 या 95 degree Celsius के होट पानी में खुब brushing करके wash किया जाये तो ये कपड़े अच्छे wash होते हैं. तो इसलिए अगर आपके white cotton कपड़े हैं और उनकी धुलाई आप अच्छी चाहते हैं तो washing machine के अंदर कपड़ों को one by one इनको load करें. और फिर इनके door को proper lock करें और फिर इस washing machine के detergent dispenser, detergent dispenser को खोलें. आप इनको ध्यान से देखेंगे pre-wash detergent dispenser यहाँ पर हैं और main wash detergent dispenser यहाँ पर हैं. दोनों अलग-अलग पार्ट में होते हैं. Then fill the detergent powder in pre-wash dispenser and fill also in main wash dispenser. इनके main wash detergent dispenser में भी washing powder को डालें और फिर इनको close करें. और फिर washing machine के इस wash programmer timer को set करें. 95 degree Celsius हमें इस पर set करने हैं. इसलिए कि हमारे कपड़े 100% white cotton कपड़े हैं. इसलिए हमें 95 degree Celsius पे ही wash करना होगा. अब देखें इस washing machine को कैसे operate करेंगे. और किसी भी front loading washing machine के pre-wash वाले बटन को प्रेस करके इनको active कर दें. फिर आप start button को प्रेस करें. तो इसमें जो first time में washing machine पानी लेगी. तो वो सबसे पहले pre-wash dispenser में से पानी लेगी. और pre-wash detergent dispenser के पानी washing powder को dissolve करके ले जाएंगे. और फिर इनकी washing स्टार्ट कर देंगे. और कपणों को pre-wash करके कपणों के अंदर की extra mail, extra dirt, oily greasy dirt इनको wash करके निकाल देगी. और फिर washing machine main wash स्टार्ट करने के लिए पानी, इनके main wash वाले detergent dispenser के थुरू पानी लेंगे. और इस dispenser के अंदर के भी detergent पानी में dissolve हो करके main wash करते हैं. अब washing machine जब main wash करेगी 90 या 95 degree Celsius पे, इन कपणों के अंदर के stain भी उतर जाते हैं. और फिर washing machine इस main wash के पानी को भी drain करके इनको थोड़ा सा spinning करेगी. एनि detergent वाले पानी को निचोड़ करके इनको drain करके वापस दो बार पानी और भी लेगी washing machine rinse करने के लिए. और दो बार कपणों को rinse करकर के पानी को drain करेगी, drain out करेगी. और फिर last में ये front loading washing machine पीड में कपणों को spin dry करके आपके कपणों को बाहर हवा में डाल करके सुखा देने के लिए ready करते थी. तो दोस्तों ये हमारा front loading washing machine pre wash demonstration explanation करसा अगर अच्छा लगा होगा तो आप हमें एक likes देके please motivate करिएगा. चैनल को subscribe करना और हमारे चैनल के playlist में fridge washing machine, microwave जैसे और appliances को भी सिखेगा. तो दोस्तों मिलते हैं एक good guidance informative technical वीडियो के साथ मैं next वीडियो में तब दे के लिए हैं.